अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? टेक्नो की तरफ से एक नया स्मार्टफोन अनवील हो चुका है, the Tecno Camon 30s Pro 4G smartphone, जो कि टेक्नो कैमॉन सीरीज़ का एक नया मेंबर होने जा रहा है। इस स्मार्टफोन का जो फर्स्ट लुक है वो आपके सामने है और डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। रियर साइड पर एक सर्कुलर कैमरा मॉड्यूल दिया है जिसमें triple camera setup, LED flash light दिया गया है और कैमरा मॉड्यूल के आसपास एक सर्कुलर पट्टी दी गई है जिसमें कैमरा ब्रांडिंग दी गई है और डेफिनेटली स्मार्टफोन को काफ़ी ज़्यादा खूबसूरती भी दे रहा है। स्मार्टफोन का जो बैक साइड है वो प्लास्टिक का दिया गया है जो कि मैट फिनिशिंग वाले डिज़ाइन में आता है। तीन कलर्स में स्मार्टफोन अनवील हो चुका है। ग्रे कलर है, गोल्ड कलर है और एक ग्रीन कलर दिया गया है और तीनों मुझे काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। और बॉटम साइड पर टेक्नो कैमॉन की ब्रांडिंग भी दी गई है। ये स्मार्टफोन एक राउंड फ्रेम के साथ आएगा और ये फ्रेम प्लास्टिक का दिया है जो कि 7.8 mm थिक है और स्मार्टफोन IP53 की रेटिंग को भी सपोर्ट करता है। Tecno Camon 30s Pro smartphone की डिस्प्ले की बात की जाए तो इस बार आपको कैमॉन सीरीज से काफ़ी एक बड़ा चेंज देखने को मिलने वाला है। 6.78 इंच का एक फुल HD plus resolution वाला एक कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले दिया है जो कि 120 हर्ट्ज़ की हाई रिफ्रेश रेट के साथ आता है। एक सेंटर पंच होल कैमरा दिया गया है। Smartphone in display fingerprint scanner को सपोर्ट करता है। 1300 निट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई है और 90% की स्क्रीन टू बॉडी रेशो दी गई है। जिस चेंजेस की मैं बात कर रहा था वो कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले है, राउंड एजेस दिए गए हैं। आ, बाकी जो टेक्नो का कैमॉन 30 सीरीज़ था वो मुकम्मल सीरीज़ फ्लैट डिस्प्ले के साथ आया था, बट इस बार राउंड एजेस वाला डिस्प्ले दिया है तो काफ़ी लोग इसको पसंद ज़रूर करेंगे। और अच्छी और खुशाइंद बात यह है कि ये फ़ोन पाकिस्तानी मार्केट में भी बहुत जल्द आपको देखने को मिल जाएगा। Tecno Camon 30s Pro smartphone में एक नया नवेला प्रोसेसर दिया है। मीडियाटेक हीलियो G100 का प्रोसेसर दिया है जो कि 6 nm पर बेस्ड है और माली G57 का GPU दिया गया है। स्मार्टफोन आठ जी बी रैम दो सौ छप्पन जी बी वाले वेरिएंट में आएगा जो कि UFS 2.2 के स्टोर टाइप को भी सपोर्ट करता है। एंड्रॉइड 14 का वर्जन दिया गया है जो कि iOS 14 के वर्जन पर बेस्ड है। मीडियाटेक हीलियो G100 जो है वो G99 ही है, बस यहाँ पर नाम चेंज कर दिया है क्योंकि G99 जो है वो इतना बार यूज़ हो चुका है। अब ब्रांड को भी पता है और जो प्रोसेसर वाली कंपनी है उनको भी पता है कि लोग समझदार है। अगर दोबारा से G99 का नाम दिया है तो वो गुस्सा हो जाएंगे, आग बगोला हो जाएंगे, तो उसे बेहतर है नया नाम दे दो, बस लोग भी खुश हो जाएंगे और हमारा काम भी हो जाएगा। तो ये चीज़ I think गलत है। आप बस छोड़ दो G99, Snapdragon 685, इनका जान छोड़ दो और आप 5G processor लेके आया करो।
Tecno Camon 30s Pro smartphone की प्राइस एंड अवेलेबिलिटी की बात की जाए तो ये जो स्मार्टफोन है अभी सिर्फ टेक्नो ने अनवील कर दी है, मतलब लॉन्च किसी भी कंट्री में नहीं हुआ है, लेकिन बहुत जल्द आपको ग्लोबल मार्केट में देखने को मिल जाएगा। पाकिस्तानी लॉन्च के हवाले से बात की जाए तो उम्मीद है कि आपको अगस्त के एंड में या फिर आपको सितंबर के महीने में देखने को मिल जाएगा। प्राइस की बात की जाए तो तकरीबन सत्तर हज़ार रुपये आपने इस स्मार्टफोन की प्राइस एक्सपेक्ट करनी है। सत्तर हज़ार, साठ और सत्तर हज़ार के दरमियान में इतनी प्राइस आनी चाहिए। Tecno Camon 30s Pro smartphone के रियर साइड पर ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया है। जो मेन कैमरा है वो 50 मेगापिक्सल का दिया गया है एफ वन पॉइंट एट अपर्चर के साथ विद ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन। एक डेप्थ सेंसर दिया गया है और एक क्यू वी जी ए सेंसर दिया गया है, जबकि फ्रंट पर सेंटर पंच होल कैमरा में 50 मेगापिक्सल का ऑटो फोकस सेंसर दिया गया है। ये स्मार्टफोन रियर कैमरा से टू के थर्टी एफ पी एस पर रिकॉर्डिंग कर सकेगा और फ्रंट पर भी टू के थर्टी एफ पी एस पर मैक्सिमम रिकॉर्डिंग सपोर्ट करेगा। Tecno Camon 30s Pro smartphone में बैटरी डिपार्टमेंट में थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट ज़रूर हुई है। स्मार्टफोन पाँच हज़ार एम एच बैटरी के साथ आता है और साथ में स्मार्टफोन 45 वाट की चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है और 20 वाट की वायरलेस चार्जिंग को भी अपने साथ लेके आता है। टाइप सी पोर्ट और दो स्पीकर के साथ आता है। इस बार वायरलेस चार्जिंग ऐड की गई है और ये टेक्नो का फर्स्ट एवर स्मार्टफोन है जिसमें आपको वायरलेस चार्जिंग देखने को मिल रहा है। Tecno Camon 30s Pro smartphone के हवाले से आपका क्या ओपिनियन है, do let me know in the comment section. मेरा जो ओपिनियन वो ये है कि ये इन्फिनिक्स नोट 40 प्रो के मुकाबले में लॉन्च करने वाले हैं। आ, इसकी जो स्पेसिफिकेशन है वो भी उसी तरह की ही रखे गए हैं, लेकिन सच कहूँ तो इसकी ज़रूरत नहीं थी। Tecno Camon 30 ऑलरेडी अच्छा जा रहा है, अंडर सिक्सटी के में one of the best smartphone है, तो I think ज़्यादा यहाँ पर ई वेस्ट करने का मकसद नहीं बनता। बहरहाल आप टेक्नो लॉन्च कर रहा है तो हम कुछ नहीं कह सकते, जैसे ही लॉन्च हो जाएगा तब इसके बारे में मैं ज़रूर बात करूँगा। सब्सक्राइब करते रहिएगा। अल्लाह हाफिज़।